हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल JiWa Biology पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले CUET UG 2024 को लेकर के। तो सी बहुत बड़ी अपडेट आई है कि इसके APPLICATION FORM आ चुका है। तो हम इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इस फॉर्म का क्या लास्ट डेट है और एग्ज़ाम पैटर्न क्या होने वाला है और एग्ज़ाम डेट्स क्या रहेंगे, इन सभी के बारे में एक एक करके डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए, अगर आप भी CUET UG का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और आपको रेगुलर अपडेट चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम लोग रेगुलर अपडेट लेते आते हैं और आप हमारे व्हाट्सएप चैनल से ज्वाइन हो जाइए ताकि कोई भी रेगुलर अपडेट आएगा तो हम सबसे पहले वहीं शेयर करते हैं। चलिए देखते हैं आगे क्या-क्या अपडेट आया है। बात करें जो 27 फरवरी को आज ही के डेट में आया है कि आपका ये एग्ज़ाम फॉर्म कब से कब तक होने वाला है। तो जो ऑनलाइन APPLICATION FORM है वो 27 तारीख यानी कि ऑनलाइन आ चुका है। 26 मार्च तक एक महीने के लिए फॉर्म खुल गया है। जो लास्ट डेट होगा 26 मार्च को होगा, उसी दिन आपको पेमेंट कर देना होगा। जो करेक्शन विंडो खुलेगा वो 28 मार्च और से 29 मार्च, मतलब 28-29 को खुलेगा। आप इसमें अगर किसी तरह की कोई लिमिटेड गलती हुई है तो वो आप सही कर पाएंगे। वहीं बात करें कि एग्ज़ाम का जो सीटी पड़ेगा वो किस दिन आपको पता चलेगा, वो 30 अप्रैल को पता चलेगा और एडमिट कार्ड उसके बाद आएगा, लगभग आपको दिया है ये सेकेंड वीक ऑफ मई में। और जो एग्जामिनेशन डेट है वो 15 मई से लेके 31 मई के बीच में आपका होने जा रहा है। और जो रिस्पॉन्स शीट, आंसर की, ये सब कब आएगा ये सब बताया जाएगा। और जो डिक्लेरेशन रिजल्ट का है वो पहले ही दे दिया है कि 30 जून तक आपको रिजल्ट भी बता दिया जाएगा। तो इस हिसाब से आप अपने आप को प्रिपरेशन कर सकते हैं कि कैसे क्या करें। अब आप बात करें कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या होने वाला है। जो एग्ज़ाम पैटर्न होगा सब्जेक्ट टेस्ट और, अ, क्वेश्चंस टू बी अटेम्प्टेड, जो 33 लैंग्वेज और 27 सब्जेक्ट है ना, ये होने वाला है। Candidate may choose any subject language as desired by the application. जो भी आप यूनिवर्सिटी आप सेलेक्ट किए हैं उसके अकॉर्डिंग आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं सब्जेक्ट और लैंग्वेज जो भी आपने पेपर देना है। उसमें जो होगा 40 question to be attempt out of 50, 50 में से आपको 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। जो जनरल टेस्ट का पेपर होने वाला है, अगर किसी यूनिवर्सिटी के द्वारा मांगा जाता है तो वो 50 question to be attempt out of 60, 60 question में से 50 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना होगा। From the above subject language the candidate can choose maximum 6 subject form for all 3 section. जो भी 3 सेक्शन होने वाले हैं उन सभी में आप कितने मैक्सिमम आप 6 सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हैं, मैक्सिमम है, कम से कम आप चाहे जितना करें। 40 out of 50 questions of all test paper, ये जो कि हम आपको बताए हैं कि आपको जो इतने भी सब्जेक्ट है 33 लैंग्वेज और 27 सब्जेक्ट, इसमें से 40 आपको अटेम्प्ट करना है, 10 छोड़ना है 50 में से। वहीं बात करें आपको जनरल टेस्ट में 50 में से 50, अ, अटेम्प्ट करना है 7 में से। वहीं बात करें it is advisable for the candidate to select at least one language and general test. ये एडवाइस दिया है कि आप एक लैंग्वेज और एक जनरल टेस्ट ज़रूर चूज़ करें अपने सब्जेक्ट के अलावा। अगर आप एकदम डिटरमाइन है कि आपका यूनिवर्सिटी नहीं मांग रहा है तो इसकी कोई ज़रूरी नहीं है। इसका पूरा डिटेल में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब इसकी पूरी प्रोस्पेक्टस हमें लाइव आ जाएगा। अभी तक वेबसाइट काम नहीं कर रहा है, इसलिए हम लेकर के नहीं आ पाए हैं, तो हम आपको बता देंगे कि इसकी ज़रूरत है भी कि नहीं है। Duration for all test paper would be 45 minute except mathematics, applied mathematics, ये सब के को छोड़ करके आपको जितने भी होने वाले हैं टेस्ट पेपर उसका जो ड्यूरेशन रहने वाला 45 मिनट होने वाला है। बाकी सब ये जो मेंशन किया गया है इसका 60 मिनट होगा, एक घंटा होगा। Exam will be conducted on the multiple days in two और थ्री सेक्शन। अभी इन्होंने ये भी नहीं क्लियर किया है कि दो सेक्शन या तीन शिफ्ट में होगा। खैर जिस शिफ्ट में भी हो, दो या तीन शिफ्ट में ये एग्ज़ाम होने वाला है। तो ये अभी तक का इंपॉर्टेंट आपको इंस्ट्रक्शन था, ऑनलाइन मोड पे ही होगा, किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन नहीं है। तो अगर आप भी रेगुलर अपडेट चाहते हो तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और हम आशा करते हैं कि आप सभी का क्वालिफाई हो जाए। इसी आशा के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। शुक्रिया।